Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. So finally welcome back again and आज हमारा MHT CET का कुछ एक नया सिलेबस आया है, मींस नया जो पैटर्न है वो आया है। हालांकि उसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं देखे गए हैं, बस थोड़ा चैप्टर आगे पीछे उसको हमें अच्छे से देखना है और उसको समझ के लेना है कि क्या कैसा है। तो आप सबको भी रेडी हो जाना है क्योंकि 16 अप्रैल से तुम्हारा MHT CET का एंट्रेंस का पेपर है और वो जो पेपर है वो डेफिनेटली कंडक्ट होगा, कोई उसे पीछे नहीं कर सकता। बहुत सारे बच्चे कोरोना ये वो बोर्ड एग्जाम कैंसिल न्यूज में आते रहता है, ये सब चीजें कुछ नहीं होंगी, पेपर तो होगा ही होगा। अरे 2021 में इतना कोरोना था तभी भी पेपर हुआ था, 20 में बस नहीं हुआ था, ठीक है। तो ये चीज थोड़ी सी आपको समझनी होगी कि पेपर तो पक्का होंगे। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि हमारे कुछ जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमारी एक शेड्यूल आई है 2024 की, उसके बारे में, उसके थ्रू मैं बहुत सारी चीजें आपके साथ डिस्कस करूंगा, सिलेबस एंड बहुत सारी चीजें और कुछ। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की इस प्यारी सी वीडियो को। सभी क्लास ट्वेल्थ के बच्चे इस वीडियो को डेफिनेटली पूरा देखिए और देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगेगा तो लाइक करना और अपने सभी फ्रेंड्स में इस वीडियो को शेयर जरूर करना, क्योंकि ये न्यूज बहुत ज्यादा जरूरी है आप सबके लिए, ठीक है। तो चलिए आ जाइए सब लोग, आपको लेके चलता हूं वेबसाइट में। आप देख रहे हो नया syllabus for class 11th and 12th और कुछ हमारा जो एनालिसिस है वो सब भी आपको देखने मिलेगा, ठीक है, फॉर MHT CET 2024। Okay आ जाओ। तो सबसे पहले आपको लेके चलता हूं एक प्यारी सी वेबसाइट में, आप भी अपने जाके सर्च कर सकते हो फोन वगैरह में, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ और सर्च करो MHT CET। इतना जब आप सर्च कर लोगे तो जैसे ही आप लोग सर्च करोगे तो यहाँ पे आपके सामने बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी। उसमें से आपको ओरिजिनल वाली में जानी है। ओरिजिनल वाली में आ जाओ। अभी ऐसे तो नहीं दिखेगा, एक सेकेंड जस्ट, कहाँ चला गया, हाँ ये देखो, जस्ट वेट अ सेकेंड, गायब ही हो गई, असली वाली वेबसाइट नहीं आ रही है, रुको यहाँ से लेके आनी पड़ेगी लग रहा है, सीटी सेल लिखना पड़ेगा तो आ जाएगा फिर। ये लो, ठीक है, ये देखो दिख रहा है। तो यहाँ पे जैसे अंदर जाऊंगा, हाँ ये खुल गई। यहाँ पे डाउनलोड, अभी देखो पूरा इंटरफेस चेंज हो गया है वेबसाइट का, पहले अलग वेबसाइट हुआ करती थी, अलग दिखता था। तो ये डाउनलोड सेक्शन में जाएंगे, सिलेबस एंड मार्किंग स्कीम में जाएंगे और हमारी कौन सी education, higher education, agriculture, technical, तो हमको टेक्निकल के लिए चाहिए। टेक्निकल के लिए देखो 2024 और 25 का सिलेबस आ चुका है, ये अभी 1 जनवरी को आया था, ठीक है। तो यहाँ पे पीडीएफ का ऑप्शन है, पीडीएफ के ऑप्शन में क्लिक किया और ये आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है। अब देखो यहाँ थोड़ा इसको जूम करता हूँ जिससे कि आपको क्लियरिटी के साथ अच्छे से दिखे। देखो आधे बच्चों को तो यही नहीं पता होता कि हमें सीटी आखिर देनी क्यों है, आधे बच्चों को यही नहीं मालूम होता है। देखो तो यहाँ पर सिलेबस आपको दिखेगा अच्छे से, देखो जरा ध्यान से, जिस बच्चे को first year bachelor of engineering के अंदर एडमिशन लेना है, उस बच्चे के लिए ये सिलेबस है, प्लानिंग, फार्मेसी, इन सब के लिए। या तो फिर first year of master of engineering के लिए जिसको एडमिशन लेना है इंटीग्रेटेड या डी फार्मा के लिए, उसके लिए है। बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग का मतलब यहां पर यह है बीई से, किससे मतलब है बीई। बीई में computer science, IT engineering, mechanical, ठीक है, मैकेनिकल का पार्ट हो गया, फिर उसके साथ साथ मैकेनिकल के साथ साथ इलेक्ट्रिकल, ईएक्सटीसी, दुनिया में जितने भी इंजीनियरिंग के कोर्सेस हैं आफ्टर ट्वेल्थ, उन सभी में एडमिशन लेने के लिए फर्स्ट ईयर ऑफ में अगर आपको एडमिशन लेना है इन सभी डिग्रियों में, तो आपको MHT CET का एग्जाम देना पड़ेगा, ये आपको समझना है। तो मतलब किसके लिए MHT CET का एग्जाम नहीं देना पड़ता है, तो देखो जरा, ट्वेल्थ के बाद, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद बहुत सारे, एक तो प्रोफेशनल डिग्रीज होती हैं, थोड़ा समझ के चलना अच्छे से, आपको क्लियरिटी मिल जाएगी, और एक होती है सेकंड ईयर की डिग्रियां होती हैं। तो जो सेकंड ईयर की जो डिग्रियां होती हैं, जिसमें आप लोग बीएससी वगैरह हो गई, बीएससी कंप्यूटर साइंस हो गया, फिर बीएससी आईटी हो गया, फिर बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी हो गया, बीएससी बीसीए का एक कोर्स होता है वो हो गया, या फिर और भी ऐसे बहुत सारे कोर्सेस हैं ये सब के सब। तो ये सारे सेकंड ईयर होते हैं, बिना एंट्रेंस एग्जाम के हो जाते हैं, ये सब प्रोफेशनल कोर्सेस नहीं है, कहने के लिए तो सब प्रोफेशनल ही होता है, ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। जो मेन है प्रोफेशनल कोर्सेस वो आपको यहां पर मिलेगा, जैसे कि इंजीनियरिंग की कोर्सेस हो गई, ठीक है, ये हो गया, चलो ठीक है, ऐसे ही आपको फार्मेसी का कोर्सेस हो गया, ऐसे ही आपको एग्रीकल्चर का कोर्सेस हो गया, ये सभी के लिए आपको प्रोफेशनल कोर्सेस हैं और इन सभी प्रोफेशनल कोर्सेस के लिए आपको महाराष्ट्र में सीईटी एग्जाम देनी पड़ेगी, वरना आपका एडमिशन नहीं होगा। अगर आपको इंजीनियरिंग करना है, फार्मेसी करना है या डी बी फार्मा करना है तो इनके लिए आपको सीईटी एंट्रेंस एग्जाम देनी पड़ेगी। एग्रीकल्चर करना है तो एंट्रेंस एग्जाम देनी पड़ेगी। लेकिन अगर आपको BSc normal plain BSc PCM भी पढ़ना है वापस डिग्री में जाकर के भी, या बीएससी पढ़ना है, या बायोटेक्नोलॉजी की डिग्री करना है, बीसीए एमसीए होता है वो करना है, या और कोई भी जैसे बीएससी इन न्यूट्रिशन हो गया, बीएससी इन साइबर हो गया, बहुत सारे ऐसे कोर्सेज होते हैं, बता दूंगा फिर लिस्ट लिस्ट वगैरह। तो ये सब के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना पड़ता, बारहवीं के परसेंटेज के बेस पे ही एडमिशन हो जाता है। लेकिन इन सब में फिर सैलरी जॉब का बहुत लफड़ा रहता है, मिलता नहीं है, आजकल का कंपटीशन बहुत ज्यादा है। लेकिन वहीं पर प्रोफेशनल डिग्रियां जो है, यहाँ पर आपको नॉर्मली तीस से चालीस हजार की डिग्रियां तो मिलती हैं। अब बहुत सारे बच्चे ऐसा भी कहते हैं, भैया बहुत सारे हमारे फ्रेंड है जो इंजीनियरिंग करके बैठे हैं उनको कुछ नहीं मिल रहा है। बेटा तुम गलत इंसान से सजेशन ले रहे हो। हो सकता है वो इंजीनियर सबसे एकदम पागल रहा हो अपने क्लास में, सबसे बैक बेंचर पीछे का बच्चा, उससे पूछने का पहले तो तू भाई बता कौन से कॉलेज से पढ़ाई की है, पहले उससे कॉलेज पूछो, फिर उसका रैंक पूछो, तब जाके पता चलेगा कि वो सच में इंजीनियर था या गलती से उसने ऐसी फोकट में एडमिशन ले लिया और बोल रहा मैं इंजीनियर हूं।
अच्छे इंजीनियर को अच्छी सैलरी मिलती है, फालतू इंजीनियर को कुछ दस रुपए भी कोई नहीं पूछता है। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? ये माइंड में रखना। लेकिन इन्फ्लुएंस करने के लिए तो बोल देते हैं मैं भी इंजीनियर हूं, देख मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, तू मत कर इंजीनियरिंग। तो अच्छे लोग को हर एक चीज मिलती है, फालतू लोग को नहीं मिलता है। तो ये चीज आपको थोड़ा समझ के रखनी है। क्लियर हो गया? तो गलत गाइडेंस कभी मत लेना किसी और से। चलो ठीक है, तो प्रोफेशनल डिग्रीज में आपको सीईटी एंट्रेंस देना पड़ेगा, ये बात ध्यान रखना। चलिए अब आ जाओ कुछ सिलेबस की बात करते हैं जरा। यहाँ पर सिलेबस के लिए जब हम यहाँ पर देखते हैं तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज पता चलती है कि आपका 20% जो सिलेबस होगा वो कहां से आएगा, क्लास 11th से, और 80% जो वेटेज होगा वो क्लास 12th से आएगा। मतलब कहने का मीनिंग ये होता है, जरा आ जाओ ध्यान से यहाँ पे समझा देता हूं आप सभी लोगों को। जैसे कि देखो फिजिक्स जो है हमारा 50 क्वेश्चन आते हैं, कितने मार्क्स के लिए, 50 मार्क्स के लिए। केमिस्ट्री हमारा आता है 50 क्वेश्चन आएगा, कितने मार्क्स के लिए, 50 मार्क्स के लिए। हमारा जो मैथ्स आएगा वो कितना आएगा, 50 क्वेश्चन आएगा 100 मार्क्स के लिए, यानी कि एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का। बायोलॉजी जो है वो 100 क्वेश्चन आएंगे और ये 100 मार्क्स के लिए, मतलब एक क्वेश्चन एक मार्क्स का, ऐसा होता है। तो कुछ बच्चे अभी पीसीएम देंगे और कुछ बच्चे अभी पीसीबी देंगे। ये सारी चीजें आपको समझा के रखूंगा तो आपका ज्यादा फायदा है, ठीक है। जरा ध्यान से देख के रखो। तो यहां पर जो फिजिक्स है तो जरा समझना अच्छे से, ये जो 50 मार्क्स के क्वेश्चन है तो इसमें से 40 मार्क्स का पेपर 12वीं से बनेगा और 10 मार्क्स का पेपर 11वीं से बनेगा। सेम यहां पर भी आपको इतना ध्यान रखना है, वही चीजें पिछले साल जैसा ही दिया हुआ है। 40 मार्क्स आपके 12वीं से और 10 मार्क्स आपके 11वीं से बनेंगे। समझ में आया? लेकिन जो मैथ्स है जरा समझ के रखना अच्छे पे, बहुत ज्यादा जरूरी चीज है आपके लिए। जो मैथ्स का क्वेश्चन है यहां पर भी 40 क्वेश्चन आपके बनेंगे 12वीं से और जो 10 क्वेश्चन है ये आपके बनेंगे 11वीं से, ध्यान रखना अच्छे से। और वहीं पर अगर आप लोग आ जाते हो बायोलॉजी में तो आपके 80 क्वेश्चन बनेंगे 12वीं से और 20 क्वेश्चन बनेंगे आपके 11वीं से। समझ में आ गया? तो ये सारी चीजें आपको समझनी है, मतलब 11th स्टैंडर्ड का वेटेज कितना इंपॉर्टेंट है ये आप देख लो, यही आपका मेन पैटर्न है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यह है बच्चा पार्टी की फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए आपको मिलेंगे सिर्फ 90 मिनट और मैथ्स के लिए अकेले मिलेगा आपको 90 मिनट। यहां पर भी आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए अकेले मिलेगा सॉल्व करने के लिए 90 मिनट, बायोलॉजी के लिए अगेन आपको अकेले मिलेगा 90 मिनट। तो यहां पर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह दिख रही है कि फिजिक्स और केमिस्ट्री को दोनों को मिला के मिल रहा है 90 मिनट 90 मिनट, चाहे कहीं भी दो। और फिजिक्स और केमिस्ट्री में अकेले यहां पे 100 क्वेश्चन है, मतलब आपको 90 मिनट के अंदर 100 क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है और यहां पर भी आपको 90 मिनट के अंदर 100 क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। यानी कि मैं मोटा मोटी अगर पकड़ूं तो टोटल कहीं ना कहीं यहां पर 50 से 55 सेकंड के आसपास आपको पर क्वेश्चन का टाइमिंग मिल रहा है। मतलब आप सीटी को इतना लाइटली नहीं ले सकते हो। मतलब एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 50 से 55 सेकंड का टाइम ही है, जिसमें से बच्चों आज आपको एक बात बताता हूं कि जब आप ऑनलाइन पेपर दोगे तो उसमें भी क्लिक करने में एक सेकंड जाता है, फिर नेक्स्ट बटन दबाने में एक सेकंड जाता है अगला क्वेश्चन के लिए, क्वेश्चन को पढ़ने में पांच दस सेकंड जाना चाहिए, पांच सेकंड अगर जा रहा है, ऑप्शन देखने में कुछ सेकंड जाता है और सॉल्व करने में भी सेकंड जाते हैं। तो मैं आपको एक मोटा मोटी अंदाजा बता देता हूं कि आपको 30 सेकंड के अंदर हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकाल लेना है और जो बाकी के बचे हुए 20 सेकंड है उसमें आपको क्लिक करना है, नेक्स्ट की बटन भी दबानी होती है, ऑप्शन को सिलेक्ट करना होता है, बहुत सारी चीजें हैं, कैलकुलेशन है, जो भी है। तो 30 सेकंड में आपका एक क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए। मतलब जो बच्चे सोचते हैं कि ऐसे ही आसानी से हो जाता है तो ऐसे आसानी से नहीं होता है। इतना आसानी से अगर हो जाए तो फिर क्या है। तो ये इस साल का सिलेबस है। मतलब 100 क्वेश्चन आपको, मतलब फिजिक्स और केमिस्ट्री में 100 क्वेश्चन होंगे और 90 मिनट में आपको सॉल्व करने होंगे। ये चीज आपको ध्यान देनी है। और यही चीज देखो, ये आप चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो थोड़ा सा साइड से, तो इसका स्क्रीनशॉट आप सब बच्चे फटाक से ले लो। और ये चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी बहुत जरूरी है आपके लिए, ठीक है। देखो तो यही चीज आपको यहां पर देखो बता के रखी गई है कि मैथ्स का पेपर 90 मिनट 100 क्वेश्चन ला ब्ला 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 जो भी दिया हुआ है पढ़ लेना आप लोग, मैंने आपको समझा दिया अच्छे से। मेन थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल देखते हैं तो यहां पर कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है जैसे जे डबल ई में होता है, लेकिन जो पेपर की डिफिकल्टी लेवल है वो पेपर की difficulty level physics chemistry maths जो पीसीएम के बच्चे होंगे उनका जेई मेन के जैसा, और जो बच्चे बायोलॉजी का पेपर देंगे उनका डिफिकल्टी लेवल नीट के जैसा होगा। समझ में आया? तो इतना आसान सीटी को मत लेना, ऐसे ही 30-40 लाख का पैकेज नहीं मिल जाता इंजीनियरिंग करने के बाद। तो ये चीज आपको थोड़ा सा अपने माइंड में बिठा के रखना है कि सीटी का पेपर ऐसा आसान नहीं है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। क्लियर हो गया? ये तो सिलेबस है। अच्छा अब आ जाओ जरा बच्चों यहां पर सिलेबस कितना कितना होगा। तो complete syllabus of class twelfth 2023-24 का जो कंप्लीट सिलेबस है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायोलॉजी का, वो पूरा सिलेबस आपको ट्वेल्थ का पूरा रहेगा। एंड जो क्लास इलेवेंथ का सिलेबस है वो यहां पर दिया हुआ है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ध्यान रखना। तो अब आ जाओ थोड़ा सा इलेवेंथ के सिलेबस को डिस्कस करते हैं। अब जैसे कि मान लो फिजिक्स है, तो फिजिक्स में कितने क्वेश्चन, कितने चैप्टर है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ चैप्टर है। और हमने क्या देखा था कि इससे आएंगे पचास क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन में से जो चालीस होंगे, चालीस क्वेश्चन होंगे वो रहेंगे बारहवीं से, और जो दस क्वेश्चन होंगे, दस क्वेश्चन वो होंगे ग्यारहवीं से। तो मतलब यहाँ पे चैप्टर तो आठ ही दिया हुआ है ना, और आठ चैप्टर में से बनेंगे दस क्वेश्चन, यानी कि दो ऐसे चैप्टर्स यहां पर होंगे जिनमें से बनेंगे हमारे दो क्वेश्चन, बाकी सभी में से एक एक क्वेश्चन ही आएगा इलेवेंथ में से। तो इलेवेंथ के जो चैप्टर से आपको सिर्फ इतना ही पढ़ना है कि एक चैप्टर से एक क्वेश्चन आएगा। कोई ऐसे दो चैप्टर होंगे जिसमें से दो क्वेश्चन आ सकता है। पिछले तीन से चार सालों से देखा गया है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक और थर्मल प्रॉपर्टी या फिर लॉज ऑफ मोशन से हमेशा दो क्वेश्चन बनते हैं, बाकी सबसे एक एक क्वेश्चन ही आता है, सेमीकंडक्टर वगैरह से एक क्वेश्चन बनता है। तो हमें इलेवेंथ को सिर्फ उतना ही पढ़ना होता है जितना कि हम एक क्वेश्चन सिर्फ सॉल्व कर लें। तो होशियार लड़का तो ऐसा होता है कि ट्वेल्थ में अधिक फोकस करता है, जिसको ट्वेल्थ का इलेक्ट्रोस्टैटिक, सेमीकंडक्टर या फिर मान लो ऑप्टिक्स आ गया तो उसको इलेवेंथ का भी मोटा मोटी समझ जाता है अगर उसने ट्वेल्थ का एकदम अच्छे से कर लिया तो। क्योंकि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में सोलह चैप्टर दिया हुआ है और उन सोलह चैप्टर में से चालीस क्वेश्चंस आपके बनते हैं। समझ में आया? मतलब हर एक चैप्टर में से मिनिमम चार से पांच क्वेश्चन, मतलब तीन से चार क्वेश्चन तो बनना ही बनना है। तो अगर आपने ट्वेल्थ में अधिक फोकस किया तो आपके ज्यादा मार्क्स बनते हैं, जबकि इलेवेंथ में फोकस करने से एक ही क्वेश्चन एक ही चैप्टर से आता है। तो ऐसे ही आपको केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, बायोलॉजी का बहुत ही अच्छा फंडा है क्योंकि बायोलॉजी में अस्सी क्वेश्चन हमारे बनते हैं ट्वेल्थ से और हमारे जो बीस क्वेश्चन है वो बनते हैं इलेवेंथ से। और चैप्टर देखो एक, दो, पूरा दो और तीन और चार चैप्टर सिर्फ इलेवेंथ से दिया हुआ है, बड़े बड़े चैप्टर है ये। इसका मतलब बीस क्वेश्चन इलेवेंथ में आता है, यानी कि हर एक चैप्टर से पांच क्वेश्चन बनेगा, है ना। बायोलॉजी में पांच क्वेश्चन पांच मार्क्स। तो ये बायो का बहुत आसान है, मतलब आसान नहीं, चैप्टर सबसे डेंजर वाले दिए हैं। और अच्छी चीज है, अगर ये चैप्टर आपको आता है तो बायोमोलिक्यूल आ गया तो ट्वेल्थ की केमिस्ट्री का बायोमोलिक्यूल अपने आप समझ जाएगा। रेस्पिरेशन इधर का आ गया तो ट्वेल्थ का रेस्पिरेशन सर्कुलेशन आ जाएगा। ह्यूमन न्यूट्रिशन एक्स्ट्रा चीज है, एक्सक्रीशन ऑस्मोरेगुलेशन एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के लिए, ट्वेल्थ में नहीं है इनका रिलेशन कुछ भी। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो इस तरह जैसे कि अभी मैथ्स में देख लो ट्रिगो टू दिया हुआ है, तो ट्रिगो वन इलेवेंथ का अगर नहीं आएगा तो ट्रिगो टू अपने आप नहीं आएगा। तो ये थोड़ा सा आपको थोड़ा मैथ्स में आपको हार्डवर्क करने की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि मैथ्स के मार्क्स ही आपको पीसीएम में आगे बढ़वाएंगे और बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री के, बायो में फार्मेसी में जाओगे। तो इस तरह से सारा सब्जेक्ट का मैंने सिलेबस अच्छे से डिस्कस कर लिया, कितना सीटी के लिए इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आपको सब बता दिया, कितने मिनट में एक क्वेश्चन आपका सॉल्व होना चाहिए ये बता दिया, कितने क्वेश्चन इलेवेंथ से आएंगे, कितने क्वेश्चन ट्वेल्थ से आएंगे। तो आप सीरियस हो जाओ क्योंकि आपका बोर्ड एग्जाम भी आ रहा है इक्कीस फरवरी से और आप लोगों का सीटी का जो पेपर है वो सोलह अप्रैल से आ रहा है। तो अब आपको मेहनत करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अगर आप इतनी हार्डवर्क नहीं करोगे तो शायद ये कि आप लोग का सीटी क्रैक होगा। और मैं आपको एक बात क्लियरली फिर से बता देता हूं जिससे कि आपका कोई डाउट ना रह जाए।
भाई एक बात ध्यान देना कि अगर आप लोग ट्वेल्थ के बाद किसी भी प्रोफेशनल डिग्री में एडमिशन लेना चाहते हो, प्रोफेशनल डिग्रीज में अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हो तो ट्वेल्थ के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना ही पड़ेगा, वरना आप लोग कभी भी नहीं जा सकते हो एडमिशन लेने इन जगह पर। समझ में आ गया मैं क्या कह रहा हूं? जेई या सीटी में से कोई एक एग्जाम आपको देनी पड़ेगी, समझा, और वो क्रैक करना पड़ेगा, तभी आप जाके प्रोफेशनल डिग्रीज में एडमिशन लोगे। अगर आपको ट्वेल्थ के बेस पे डायरेक्ट एडमिशन चाहिए तो सेकेंड ईयर कॉलेजेस में सेकेंड ईयर डिग्रीज आपको एडमिशन देंगी। समझ में आया? सेकेंड ईयर डिग्रीज कौन सी होती हैं? जैसे कि बीएससी हो गई। अब बीएससी के अंदर कौन सा कौन सा आता है? सीएस हो गया, आईटी हो गया, फिर इसके बाद बायोटेक्नोलॉजी हो गई, इन सब की होती है। बीएससी इन न्यूट्रिशन हो गया, बीएससी साइबर हो गया, ठीक है, ऐसे डिजाइन, दुनियादारी बहुत सारा होता है। समझ में आया ये सब के लिए। प्रोफेशनल डिग्रीज में आपका बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग होता है, बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर होता है, एग्रीकल्चर होता है, समझा कि नहीं समझा, फिर बी फार्मा होता है। तो इन सब के लिए आपको एडमिशन मिलेगा सीटी के थ्रू महाराष्ट्र में, नेशनल लेवल जाना है तो जेई के थ्रू। समझ में आया? अगर आपको बी टेक करना है तो जेई देनी पड़ेगी, सीटी से आपको बीई मिलेगा। समझ में आया? ध्यान देना, अगर आपने ट्वेल्थ के बाद ये नहीं दिया तो आपको यहाँ एडमिशन दरवाजे में आपको खड़े भी नहीं होने देंगे, फूंक के भगा देंगे आपको। समझ में आया? आपको कहाँ, यहाँ पे आपको फिर एडमिशन लेना पड़ेगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो अगर प्रोफेशनल में जाना है तो आपको ध्यान रखना है, ये सब चीज इतनी अच्छी से गाइडेंस कोई नहीं देता है, जिसको आपको थोड़ा सा समझना होगा कितना सीरियस चीजें हैं ये। किसी के आपको इलेवेंथ में किसी ने नहीं बताया होगा, शायद आपने हजारों लाखों भर दिए होंगे और आपको ये भी ना पता हो कि ऑफलाइन में ये सब चीजें आपको समझाई ना गई हों। तो ये सब चीजें आपको माइंड में फिक्स कर लेना है। तो अभी भी मौका है, पढ़ना शुरू कर दो। 21 फेब से आपका पेपर है, जितनी हार्डवर्क करोगे उतना ज्यादा आगे जाओगे, हार्डवर्क नहीं करोगे तो प्रॉब्लम में फंस जाओगे। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। बाकी मैंने सीटी के पूरे सिलेबस को बता दिया, इलेवन ट्वेल्थ से कितना 90 मिनट है आपके पास टाइम है, 50 से 55 सेकंड ही आपको एक पेपर को सॉल्व करने के लिए मिलेंगे, 40 से 55 सेकंड मिलता है। समझ में आया? उसमें भी आपको क्लिक करना, कैलकुलेशन करना, दुनियादारी बहुत कुछ है उसमें। तो ये चीज आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है, वरना आप लोग फंस जाओगे, आपको फिर डिग्री में एडमिशन नहीं मिलेगा। बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज होते हैं जो बीच में लाखों फीस बताते हैं, ध्यान रखना। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे एक रफ कैलकुलेशन दे दूं, फिक्स कैलकुलेशन नहीं है भाई, रफ कैलकुलेशन है। जैसे कि देखो महाराष्ट्र के जो ये प्रोफेशनल कॉलेजेस है, प्रोफेशनल डिग्रीज की बात कर रहा हूं, ठीक है, तो जितने भी महाराष्ट्र के टॉप कॉलेजेस हैं, यहाँ पे, यहाँ की अगर हम बात करें, देखो बच्चा, जैसे कि मान लो एक है सुमैया कॉलेज, जहां से मैंने खुद पढ़ाई कर रखी है, फिर एक है सीओईपी कॉलेज, फिर एक है हमारा वीजेटीआई कॉलेज, और ऐसे बहुत सारे कॉलेज है, बट टॉप इन्हीं तीनों को माना जाता है।
तो अगर वीजेटीआई कॉलेज की कंप्यूटर साइंस की बात करें तो साठ हजार से लेकर के एक लाख रुपए तक की फीस यहाँ पर होती है नॉर्मल। सीओईपी कॉलेज की भी पचास हजार से लेकर के एक लाख रुपए तक की नॉर्मल एक साल की फीस होती है। ये थोड़ा सा 1.5 लाख तक फीस जाती है नॉर्मल, अभी तो बहुत ज्यादा हो गई है इन सब की। तो अगर आप लोग, ये एक साल की फीस है, लेकिन अगर बच्चा कोई 200 मार्क्स में से अगर 180 के ऊपर चला जाता है सीईटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में, तो वहीं पर इन सभी की फीस हो जाती है। इसकी फीस आपको मोस्टली 30 से 45,000 के आसपास आपकी हो जाएगी। इसकी जो फीस है ये तो 30,000 के आसपास हो जाएगी। इसकी फीस भी आपको 25 से लेके 40,000 के आसपास हो जाएगी। लेकिन ये रिजर्वेशन वगैरह भी यहाँ पर बहुत मैटर करता है, उनकी और कम फीस होती है, कभी-कभी 60,000 के आसपास भी फीस एक साल की लगती है। तो सोचो लाखों रुपए की फीस से ज्यादा अच्छा है कि आप लोग ये इतनी कम फीस में आप पढ़ाई कर लो। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? मेरिट में नाम आएगा, बढ़िया अच्छे से पढ़ोगे, लाखों के पैकेज उठाओगे, अच्छे से आप आगे जाओगे। तो सीईटी एंट्रेंस अगर क्रैक करते हो बारहवीं के बाद तो ही प्रोफेशनल डिग्रीज में एडमिशन मिलेगा। प्रोफेशनल डिग्रीज के ये कॉलेजेस हैं, ये कॉलेजेस के अंदर ये फीस है, मार्क्स आने पर ये कम फीस है, इसके आगे पीछे दो चार हजार पांच हजार आगे पीछे होते रहते हैं हर साल बाय साल, कहीं साठ हजार सत्तर हजार कहीं पचास हजार कहीं तीस हजार चालीस हजार, वो फीस तो आगे पीछे थोड़ी बहुत हो जाती है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। कट ऑफ 180 प्लस आएगा तो अपने आप 99 परसेंटाइल बन जाते हैं। समझ में आ गया? ध्यान देना। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको एक मैंने बता दी है। मेन चीज है देखो पढ़ाई करना, जितना पढ़ाई करोगे उतना आगे जाओगे, बाकी दुनियादारी तो हमेशा होती रहती है। पढ़ाई करना सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है। तो please do hard work, focus on the study and achieve your dream, ये सबसे बड़ी बात है। तो अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो शायद बहुत पीछे हो जाओगे। समझ में आया? एंड हमारी जो अचीवर्स बैच है, अचीवर्स 2.0, वहां पर हमने केमिस्ट्री के 6-6 चैप्टर, बायो के 4-4 चैप्टर, 5-5 चैप्टर, मैथमेटिक्स मैथ्स 1 तो मुझे लग रहा है खत्म होने आ गया, मैथ्स 2 में आप जोर लगाएंगे और मेहनत करनी है क्योंकि उसमें से ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। फिर फिजिक्स हमारी मोस्टली खत्म होने आ रही है ट्वेल्थ की, तो हमारी सीटी की अचीवर्स बैच जो है वो मस्त धमाका मचा रही है। अभी भी अगर आप सब चाहते हो खरीदना है तो New Indian Era एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो फ्रॉम द प्ले स्टोर। मैं आपको बता देता हूं, अगर आपको हमारे साथ सीटी की प्रिपरेशन करनी है तो मैं कोई ये नहीं बता रहा हूं, हजारों लाखों बच्चे हमारे साथ पढ़ रहे हैं। अचीवर्स 2.0 हमारी बैच है जो हमारे New Indian Era एप्लीकेशन के अंदर चल रही है करंटली। आप सब जाओ ऐप के अंदर खरीद सकते हो, लाइव लेक्चर्स होते हैं, टाइम टेबल वगैरह वहां पर सब कुछ दिया हुआ है, recorded lecture, daily practice problem, test series, most important formula, ट्रिक्स एंड टिप्स, बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पर मिलती हैं, डाउट सेशंस, बहुत कुछ है। तो आप प्लीज जाइए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है तो आप लोग जाइए प्ले स्टोर में New Indian Era सर्च करिए, डाउनलोड करिए एप्लीकेशन, अचीवर्स बैच को ज्वाइन करिए, सीटी की पढ़ाई धमाकेदार से करिए। जिंदगी बैच जो है वो फॉर बोर्ड एग्जामिनेशन है, 21 फेब से आपकी बोर्ड है और हमारे बोर्ड एग्जाम का सिलेबस 50 से 60% हो चुका है। हमने 6 दिसंबर से शुरू किया था, एक महीने पहले। रिवीजन की बैच, रिवीजन में भी हम इतना डिटेल में पढ़ा रहे हैं कि जिंदगी और अचीवर्स बैच के बच्चे जरा कमेंट कर देना आप सब, अगर आप सब इस वीडियो को देख रहे हो कि रिवीजन है असली में कि वो डिटेल है। आठ आठ घंटे का लेक्चर लेके डिटेल पढ़ा के खत्म कर रहे हैं। रिवीजन तो रिवीजन ही हो गया है ना, टॉपर का तो फायदा ही फायदा है, जिसने कुछ नहीं पढ़ा उसका तो 3 गुना फायदा है। तो ये सारी चीजें हैं, हम भी बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं। हमारी बुक्स हमने फिजिक्स और केमिस्ट्री की तो पीडीएफ के फॉर्म में हमने नोट्स देना है, और लेकिन मैथ्स और बायोलॉजी की हमने बुक्स बच्चों के घर तक पहुंचाई। हमने बहुत बड़ी, मेरे लिए खुद एक बहुत बड़ी अचीवमेंट्स है कि हमारी पूरी एनआई की टीम के साथ मिल करके हमने करीबन 5000 से अधिक बच्चों तक हमने बुक्स को पहुंचाया है, 5000 से अधिक बच्चों तक। अभी 200-300 बच्चे और बचे होंगे, उनके भी घर में आ जाएगी, क्योंकि हमने अपने यहाँ से बुक भेज दी है, आप सबके घर तक आराम से पहुंचेगी। तो इतना हड़बड़ाओ मत, ट्रैकिंग आईडी ये वो वो बुक आ जाएगी, टेंशन मत लो, क्योंकि हमारे पास अब बुक नहीं है, हमने भेज दिया। आपके इंडिया पोस्ट में पता करो, वो आपको बुक बताएंगे कि आपकी आई है कि नहीं आई है, ठीक है, ध्यान देना। कॉल वगैरह उठाओ बढ़िया डिलीवरी बॉय का अच्छे से, और मस्त बुक से पढ़ाई करो, ठीक है। So thank you so much for watching this session my dear friends. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने सभी दोस्तों में शेयर करो, सभी को इन्फॉर्म करो, और New Indian Era NIE के साथ पढ़ाई को कंप्लीट करो। Thank you so much, bye bye, take care.